Hello dear students, good evening to all of you. Dear friends, हम लोग आज जो Oneword Substitution पढ़ रहे थे तो उसमें आज वन वर्ड का लास्ट डे है। आज ये वन वर्ड जितना भी है ख़त्म हो जाएगा एक पार्ट, ठीक है। इसका सेकंड जो पार्ट होगा वो रूट वर्ड के थ्रू मैं सिखाऊंगा। उसमें प्रीफिक्स, प्रीफिक्स, सफिक्स और रूट वर्ड के थ्रू इतने ही वर्ड, लगभग छः सात सौ वर्ड और हम लोग सीखेंगे, जो कि इन्हीं से रिलेटेड, इन्हीं को तैयार करने के लिए रूट वर्ड का सहारा हम लोग लेंगे। ओवरऑल प्योर जो ये इस थीम पे हम तैयार करा रहे थे, ये आज लास्ट लेक्चर है। ओके, सारे बच्चे आज हैं। कोमल जी, संदीप जी, आशीष जी, शालिनी जी, फलक जी, आकाश जी, नवाज अंसारी जी, उमेश जी, आयुषी जी, मोहित जी, शुभम जी, कमलकांत जी, सारे बच्चों को very good evening dear student. सारे लोग आ जाइए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, ताकि सारे बच्चों को पता चल जाए कि Amar Sir आ चुके हैं लाइव। चलिए, तो कल PDF मैंने इसकी वाइट पेज में PDF जो आपका चैनल है English with Amar sir Telegram channel, उस पर इसकी भी PDF मैंने अपलोड कर दी थी। और जो पेड बैच में चल रहा है आपका टॉपिक नाउन, उसकी भी तीन हज़ार क्वेश्चन की PDF उसकी भी मैंने अपलोड कर दी थी। और बहुत जल्द जब आपका इसका नेक्स्ट पोर्शन रूट वर्ड शुरू होगा तो उसका भी मैं आपको PDF दे दूंगा, ठीक है। पेड बैचेज इस समय हम लोगों के चल रहे हैं, तो जो बच्चे पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हों, चाहे S.S.C सेक्टर के हों, प्री मेंस सब मिला के, चाहे आपके DEFENCE के हों, चाहे आपके बैंकिंग के हों, चाहे अदर वन डे एग्जामिनेशन का कोई बच्चा हो, इंग्लिश अगर उनकी लाइफ में, उनके एग्जाम में हर्डल बन रही है, तो ये बैच आप लोगों के लिए बहुत बेहतर होगा। अभी छः या सात दिन का लेक्चर हुआ है, तो वो पीछे की वीडियो रिकॉर्डेड मिल जाएंगी। वन ईयर इस कोर्स की वैलिडिटी रहेगी, जितनी बार चाहें आप उतनी बार देख सकते हैं। ये क्लास में जो दस हज़ार फी है आपकी ऑफलाइन में, वही बैच आपको नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा है। इसमें grammar, word power, non grammatical और प्रैक्टिस सब कुछ है। अभी नाउन आज उसमें ख़त्म होगा और प्रैक्टिस तीन हज़ार क्वेश्चन की चालू हो जाएगी। और एग्ज़ाम से पहले टारगेट किया जा रहा है, एग्ज़ाम बहुत कम दिन है, फिर भी एग्ज़ाम से पहले मैं कवर कर दूंगा, ज़्यादा एक्स्ट्रा क्लास ले लेके भी कवर कर दूंगा, आप उसकी टेंशन ना लें। ओके, जय हिंद डियर स्टूडेंट। PDF आपको हम टेलीग्राम पे जब डाल दिए हैं वही वाली PDF वाइट पेज की, तो आप कहीं भी निकलवाएंगे तो हार्ड कॉपी तो निकलेगी डियर। चलिए चलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए।
चलिए आज हम लोग कुछ पढ़ने, देखिए नंबरिंग फिर गलत हो गई है, आप आपके पास जो सीट है उसमें नंबरिंग ठीक ठाक होगी, पाँच छः सौ हम लोग पहुंचने वाले हैं, ठीक है, तो नंबरिंग पे फोकस ना करिएगा। आज हम लोगों को पढ़ना है समथिंग मेड here, जो प्लेसेस के लिए यूज़ होते हैं कि कौन सा प्लेस किसके लिए यूज़ होता है, उससे रिलेटेड हम लोग बात करने वाले हैं। तो डियर स्टूडेंट, आ प्लेस एक ऐसा स्थान वेयर जहां पर बीज आर केप्ट, बी मतलब मधुमक्खी, एक ऐसा स्थान जहां पे मधुमक्खियों को रखा जाता है। आपने एपीकल्चर सुना होगा, मधुमक्खी पालन, तो एपी मधुमक्खी से रिलेटेड ही है। तो एपियरी होता है, एपियरी होता है जहां पे मधुमक्खियों को रखा जाता है, हिंदी अपना लिख लीजिएगा। एपियरी होता है जहां पर, जहां पर मधुमक्खियों को, मधुमक्खियों को रखा जाता है, रखा जाता है, उसे बोलते हैं एपियरी, मधुमक्खी शाला। ओके, और एक बार पढ़ाए थे पीछे अवियरी, अवियरी मतलब पक्षियों को जहाँ पे रखा जाता था वो पक्षी शाला था, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, अगर लगे कि आपको याद नहीं होगा तो एपीकल्चर आप जीएस में जरूर पढ़े होंगे, एपीकल्चर मधुमक्खी पालन, तो एपी मतलब मधुमक्खी हो भी करता है, तो एपी मधुमक्खियों को जहाँ रखा जाता है उस प्लेस को एपियरी बोलते हैं, मधुमक्खी शाला। ओके, नेक्स्ट है a glass container fill with water, एक कांच का कंटेनर पात्र जो पानी से भरा होता है, इन विच जिसमें fish and water animals are kept, जिसमें मछलियां और कुछ पानी से रिलेटेड जो एनिमल्स होते हैं उनको रखा जाता है। ये चीज़ आपने कई बार देखी भी होगी, रंग बिरंगी मछलियां उस पर तैरती रहती है, उसको एक्वेरियम बोलते हैं। एक्वेरियम मतलब जलीय जीवशाला, जलीय जीवशाला। अच्छा, इसको हम दोबारा भी पढ़ाएंगे क्योंकि एक्वा इसमें रूट है, एक्वा मतलब पानी, इसीलिए आप लोग एक्वा गार्ड घर में लगवाते हो ना, तो एक्वा मतलब पानी होता है, तो एक्वा मतलब पानी होता है, तो रियम प्लेस को बताता है, जैसे सैनिटोरियम वगैरह होता है, ऑडिटोरियम वगैरह होता है। उसी तरह एक्वा पानी में मछलियों को या पानी में जहाँ पे <clears throat> मछलियों को या मछली से रिलेटेड जो और जानवर होते हैं उनको रखा जाता है, यानी पानी वाले जलीय जीव, तो उन्हें उस प्लेस को बोला जाता है एक्वेरियम, जलीय जीव शाला। ओके, रूट वर्ड में इसे फिर से दोबारा मैं पढ़ा दूंगा। अगली है, अगला है a place where weapons, weapons मतलब औजार यानी हथियार होता है, आर स्टोर, जहाँ पे वीपन रखा जाता है यानी हथियार वगैरह रखे जाते हैं, उसको आर्मरी बोलते हैं। आर इसमें साइलेंट होता है, आर्मरी। तो आर्मरी का मतलब होता है जहाँ पे हथियारों को, मैं हिंदी देखिए कितनी बड़ी बड़ी बोल रहा हूँ ना, तो अपना चाहें तो बाद में आप लिख लीजिएगा। आर्मरी का मतलब होता है जहाँ पे हथियारों को रखा जाता है, औजारों को रखा जाता है। तो आर्मरी को याद कर लीजिए आलमारी से, अलमारी की तरह आमरी भी होती है जहाँ पे हथियार वगैरह औजार वगैरह रखा जाता है। ओके, नेक्स्ट है ये वाला तो आप लोग जरूर जानते होंगे, आ प्लेस वेयर एक स्थान जहाँ पर ब्रेड या cake etcetera are baked to be sold. एक ऐसा स्थान जहाँ पे केक वगैरह बनाया जाता है और बेचा जाता है, तो उसको तो हर एक बच्चा जानता होगा, बेकरी बोलते हैं ना। ये तो सब लड़कियों को भी खूब अच्छे से पता होगा, लड़कों को भी, केक खरीदने बेकरी स्टोर ही तो जाते हैं जहाँ पे केक वगैरह बनाया और बेचा जाता है। वैशाली जी सर आज हम कोचिंग गए थे तो भैया बोले PDF हो नहीं, PDF कंप्लीट आप लोगों को टेलीग्राम में दे दी गई है, वही टेलीग्राम में जो PDF पड़ी है उससे निकलवा लीजिए। प्रैक्टिस उसमें नहीं होगा तो प्रैक्टिस की अलग से भी दे दी जाएगी। चलिए, तो वहाँ दिमाग है खराब, PDF में नहीं मिल रहा है, वही PDF पढ़ा रहे हैं मिल नहीं रहा है, अभी दिमाग खराब करोगे तो ब्लॉक करवा देंगे। अगला देखो, पता नहीं कहाँ दिमाग इन सबका पागलों का रहता है, वही PDF लगी है, कह रहा मिल नहीं रहा है, बकलोल आदमी। बताएं कि नंबरिंग गलत हो गई है, जहां तक कल पढ़ाए तो उसी का नेक्स्ट आगे पढ़ा रहे हैं। अगला देखिए, आ प्लेस एक स्थान, वेयर जहां पर बियर इज मेड, ध्यान देना, एक ऐसा स्थान जहां पे बियर को बनाया जाता हो, बियर पीने वाली होती है ना, उसको ब्रेवरी बोलते हैं। तो इसको याद भी कराए थे कि रिवर के किनारे ही ब्रेवरी बनाई जाती है। तो ब्रेवरी का मतलब होता है जहां पे बियर बनाई जाती है, स्पेशली शराब में बियर की बात कर रहा है। अगला देखो, a place on a farm, किसी फार्म पे एक ऐसा स्थान वेयर जहां पे मिल्क इज केप्ट, दूध को रखा जाता है, एंड बटर और मक्खन को रखा जाता है, चीज पनीर उनीर बनाई जाती है, तो उसे क्या कहा जाता है? उसको डेयरी बोला जाता है। डेयरी गांव में देखे होगे डेयरी, इसी से डेयरी मिल्क बनता है, जो खूब इधर उधर देते हो पागलों जैसा हरकत करते हो तुम लोग। ओके, दांत दिखा रहे हो तुम लोग यार। ऑनलाइन कंटाप तो नहीं खाना है। देखो तुम लोग ना सुधरोगे नहीं। अब अब डांट खा गया तो अब देखो लिख रहा है कि मिल गया सर, मिल गया। कसम से ना ऑफलाइन ही क्लास अच्छी होती है। तुम लोगों को जहाँ दो चार घंटा मिले नहीं, जहाँ तक तुम लोगों को सुनाया टीचर डांटे नहीं, तब तक तुम लोगों का ये जो दिमाग है ना, खोपड़िया, काम ही नहीं करती है। कहाँ से कर, करेगी पता नहीं। छियालीस ठो गुणसूत्र होता है तो छियालीस में से तिरालीस तो कहीं और लगाए रहते हो, दो तीन के सहारे पढ़ते हो तो कहाँ समझ आए। चलो रिवाइज करा दें, हंस ना पा रहे हैं तीन चार दिन से। चलो देखो, तो अपियरी का मतलब होता है एक ऐसा स्थान जहाँ पे मधुमक्खियों को पाला जाता है या रखा जाता है। एक्वेरियम एक ऐसा स्थान होता है जहाँ पे मछलियों या जलीय जीव को रखा जाता है। आमरी एक ऐसा स्थान होता है जहाँ पे औजार हथियार रखा जाता है।
बेकरी एक ऐसा स्थान होता है जहाँ पे केक वगैरह बनाया जाता है। ब्रेवरी एक ऐसा स्थान होता है जहाँ पे स्पेशली बियर बनाई जाती है, शराब के फ्लेवर में बियर बनाई जाती है। और डेयरी एक ऐसा स्थान होता है जहाँ दूध वगैरह होता है, स्टोर किया जाता है। अगला, a place where large amount of amounts of food, एक ऐसा स्थान जहाँ पे बहुत बड़ी मात्रा में फूड या गुड्स सामान आर इक्विपमेंट या इक्विपमेंट उपकरण आर स्टोर, उसे गोदान बोलते हैं। गोदान, गोदाम बोलते हैं, गोदान नहीं, गोदाम कहते नहीं हमारे घर में गोदाम है, तो उसी को बोलता बोला जाता है डिपार्ट। डिपार्ट का मतलब गोदाम, कहते नहीं वहां पे गोदाम है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला है आपका आ प्लेस, एक ऐसा स्थान वेयर जहां पर स्ट्रांग अल्कोहलिक ड्रिंक, जहां पे strong alcoholic drink is made by the process of distilling, जहां पे बनाई जाती है उसको देखो देखो डिस्टिलरी बोला जाता है। अब ध्यान से देखो, ये एक ऐसा स्थान होता है जहां पे अल्कोहलिक चीजें यानी प्योर शराब बनाई जाती है, जबकि इसके पहले वाला जो ब्रेवरी था वो भी शराब के लिए था, लेकिन शराब में एक फ्लेवर होता है बियर, कुछ तो होंगे नशेड़ी टाइप के, वो तो खूब पिए होंगे शादी उदी में, तो ब्रेवरी स्पेशली बियर देगा तब लगाना, और बाकी अल्कोहलिक ड्रिंक देगा तो फिर ये वर्ड इजीली लगाना। ओके, अगला है a small building where a car etcetera kept, एक ऐसा स्थान जहाँ पे गाड़ी वाड़ी को रखा जाता है ना, कार, उसको गैरेज बोलते हैं। अगर यहू नहीं जानते हो तो हम क्या बताएं। और एक मूवी भी आई थी जूनियर एनटीआर और मोहनलाल की, जनता गैराज, तो उससे भी कोरिलेट कर सकते हो। अगला वर्ड बहुत अच्छा है, आप प्लेस एक स्थान वेयर जहाँ पे शिप्स जहाज़ों को, जहाज आज बुल्ट एंड रिपेयर, जहाँ पे जहाज़ों को बनाया जाता है और उनकी मरम्मत की जाती है, उसको डाक यार्ड बोलते हैं। वैसे भी यार्ड जो है ना, ये प्लेस को दिखाते हैं, जैसे church yard, grave yard, dock yard. तो डाक यार्ड एक ऐसा प्लेस होता है जहाँ पे जहाज़ों को जहाज़ों को बनाया और रिपेयर किया जाता है। एक मूवी आई थी चुप चुप के, उसमें देखे होंगे तो डाक यार्ड दिखाया जाता है शुरू में। अगला, अ लार्ज बिल्डिंग, एक बड़ी सी बिल्डिंग, लार्ज मतलब बड़ा होता है, एक बड़ी सी बिल्डिंग फॉर स्टोरिंग ग्रेन, जहाँ पे अनाजों को स्टोर किया जाता है। ग्रेन को, ग्रेन मतलब अनाज होता है, उसको ग्रेनरी बोलते हैं। जहाँ पे ग्रेन रखा जाता है अनाज को स्पेशली, उसको ग्रेनरी बोलते हैं। आप कहोगे सर अभी तक एक वर्ड था गोदान, आप बताए थे गोदाम, तो वो फूड के लिए हो सकता है, सामानों के लिए भी हो सकता है, इक्विपमेंट के लिए, सब के लिए वो लग जाएगा। लेकिन जो ये ग्रेनरी होता है ना, ये स्पेशली ग्रेन जब अनाज देगा स्पेशली तभी लगाते हैं।
अगला, अ बिग बिल्डिंग, एक बड़ी सी building where planes are kept, जहाँ पे एरोप्लेन को टांगा जाता है, लटकाया जाता है, यानी रखा जाता है। एक मूवी आई थी, आप लोग देखे होंगे, वो कौन सी मूवी थी भाई, बॉर्डर। बॉर्डर मूवी में जब वहां से फोन आता है तब देखो वो जो जैकी श्रॉफ रहते हैं, जाते हैं हैंगर से एरोप्लेन को निकालते हैं, तब जा लेके जाते हैं। तो हैंगर का मतलब होता है जहाँ पे एरोप्लेन वगैरह को रखा जाता है फंसा के, उसको हैंगर। और गलती मत करना, H A N G E R मत बोल देना, कई बार ये भी दे देता है ऑप्शन में। ये हैंगर मतलब होता है लटकाना, खूंटी पे कपड़ा वपड़ा लटकाना, इसकी स्पेलिंग ए आर है। अगला तो आप जानते होंगे भाई, मील, कहते नहीं है मील पे गए थे, मील पे, ये तो जानते ही होंगे आप। फैक्ट्री एक ऐसी फैक्ट्री that जहां पर is use for making certain kinds of material, कोई ऐसी कंपनी जहां पे कुछ निश्चित प्रकार के मटेरियल बनाए जाते हैं उसको मिल बोलते हैं। कहते हैं ना मिल पे काम चल रहा है ना, तो मिल तो जानते ही होंगे, गांव वाले बच्चे तो जरूर जानते होंगे। अगला बहुत अच्छा वर्ड है, कई बार आ चुका है, क्या है? अ प्लेस, एक ऐसा स्थान वेयर जहां पर money in the form of coin and notes is made by the government, एक ऐसा स्थान जहां पे खासकर सिक्के वगैरह बनाए जाते हैं, नोटों को भी बनाया जाता है, उस प्लेस को मिंट बोलते हैं। तो मिंट मतलब रियल में होता है टकसाला, मतलब जहां पे सिक्के वगैरह को ढाला जाता है। तो मिनट मिनट में, मिनट मिनट में जहां पे सिक्का बनता है वही तो है मिंट, जहां मिनट मिनट में सिक्का बनता है वो मिंट है, यानी टकसाला। चलिए चलिए, तुम लोग मजा बहुत ले रहे हो ना। चलिए, ये मैसेज तुम लोग करके कुछ डिलीट कर दिया करते हैं बकलोल टाइप के। चलिए, ममता जी, नीलय जी, विजय जी, आकाश जी, और ये कुछ बच्चे ऐसे हैं एक दिन आते हैं एक दिन लापता रहते हैं। ये गजनी वजनी है कहा कि भुला जाते हैं कि क्लास रहती है। हम्म, वीडियो को तुम लोग आजकल शेयर वगैरह नहीं करते ना, हम कहना भूल जाते हैं, तुम लोग शेयर ही नहीं करते। जय हिंद डियर। चलिए जी, चलिए चलिए अगला देखो भैया, अगला है आपका नेक्स्ट वर्ड है आ बिल्डिंग, एक ऐसी बिल्डिंग फ्रॉम विच साइंटिस्ट, एक ऐसी बिल्डिंग फ्रॉम विच जहां से scientist can watch the stars, जहां से साइंटिस्ट जो वैज्ञानिक होते हैं तारों को देखते हैं, एंड द वेदर और वेदर वगैरह को देखते हैं, निरीक्षण परीक्षण करते हैं, उसको ऑब्जर्वेटरी बोलते हैं। जहाँ पे चीजों, जहाँ से चीजों को ऑब्जर्व किया जाता है ना, उस प्लेस को ऑब्जर्वेटरी बोलते हैं, यानी शोधशाला हिंदी में लिख सकते हैं, शोधशाला, जहाँ पे वैज्ञानिक बैठ के शोध वगैरह करते हैं।
सर जी तरह ब्लैक वाली में, अरे लिखा तो है एकदम बेवकूफ हो का मोहित, तुमको हम किस दिन ब्लॉक करते हैं, तुम समझे रहना। तुमको कितनी बार कहे कि तुम काजू वाजू बादाम उदाम खाया करो, लेकिन तुम दाल चावल से ऊपर लेवल बढ़ा नहीं रहे हो। चलिए अगला देखिए, तो जहां से वैज्ञानिक लोग चीजों का निरीक्षण परीक्षण करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, उसी को तो ऑब्जर्वेटरी बोला जाता है, शोधशाला, जहां से वैज्ञानिक शोध वगैरह करते हैं, ठीक है। अगला देखिए, प्लेट्स या पार्ट्स, प्लेट्स या फिर प्लाट्स, बर्तन, मिट्टी के बर्तन को प्लाट्स पार्ट्स बोला जाता है, और प्लेट्स जनवई करते हो आर केप्ट रखा जाता है, इसको क्या बोलते हैं? अरे जहाँ पे बर्तन वर्तन मांजने की जगह, एक कौन है जो एक ही बार बार इतना मैसेज रिपीट करे? सर आते हैं, कोई बात नहीं डियर, इतना ज्यादा मैसेज आप लोग सर आ, आप लोग इतने ज्यादा मैसेज ना करिए। हाँ ब्लॉक कर दीजिए इस लड़के को, रहने दीजिए, पहली बार है लगता है। आप लोग हमारी आदत से वाकिफ नहीं हो का? इतनी महंगाई है, कहाँ से ड्राई फूड फ्रूट्स लिया जाए? अरे पगलाई लड़की, पिज्जा बर्गर मोमोज मोमोज चाट चाट फुल्की खाने का पैसा है और काजू बादाम खाने का ना है। चलिए चलो अगला, तुम लोग हंसाते हो बहुत। चलो देखो, तो स्कलरी का मतलब क्या होता है? स्कलरी जानते ही होंगे आप लोग, अक्सर यूज करते हैं, गर्ल्स को जरूर पता होगा, इसे भी गर्ल्स होती है, आजकल तो बॉयज को भी पता होगा। जहाँ भी बर्तन वर्तन यार तुम लोग घिसते हो वही है तुम लोगों का फेवरेट प्लेस। चलो देखो अगला तो जानते होंगे टैनरी, आ प्लेस एक स्थान वेयर जहाँ पे लेदर इज मेड, जहाँ पे लेदर वगैरह बनाया जाता है तो उसको टैनरी बोलते हैं। अगला देखो, a piece of land, land का एक ऐसा हिस्सा जमीन का, वेयर जहाँ पे ग्राफ्स अंगूर आर ग्रोन, जहाँ पे अंगूर की खेती की जाती है उसे वाइनयार्ड बोलते हैं, वाइनयार्ड। वैसे भी वाइन याद ही होगा, वाइन शराब होती है, अंगूर से ही बनती है, तो वाइनयार्ड मतलब होता है अंगूरों, अंगूर का बगीचा। ओके, सही कह रहे हैं, सही तो हम कहावत करते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखो भैया, ये कराए थे अ लार्ज कपबोर्ड, कपबोर्ड मतलब अलमारी, इन विच जिसमें you can hang your cloth, जिसमें अपने कपड़े उपड़े आप रख देते हैं अंदर, तो उसको वार्डरोब बोला जाता है, आलमीरा बोलते हैं ना, यानी अलमारी, कपड़े की अलमारी, कपड़े की अलमारी, कपड़े की अलमारी।
अब ये वाला वर्ड इस तरह का समाप्त हो गया, ये जो मेड here से रिलेटेड था। अब बारी आ गई डियर स्टूडेंट प्रोफेशन से रिलेटेड, व्यवसाय से रिलेटेड है, किसका क्या काम है। दीपक जी आ चुके हैं, फलक जी, उमेश जी और ममता जी, ऋतिक ऋतिक जी जो भी हैं। चलिए देखिए, और जितने लोग देख रहे हो वीडियो को लाइक कर दो और दो बार आ, मत लाइक करना, ठीक है। चलिए देखिए अगला है डियर आ पर्सन, एक व्यक्ति हु जॉब, जिसकी job is to design building, एक ऐसा आदमी जिसकी नौकरी है बिल्डिंग को डिजाइन करना, यानी खाका तैयार करना बिल्डिंग। जैसे तुम लोगों के पास बहुत पैसा हो जाएगा ना, तब घर और बनवाओगे जब डियर, तब क्या बेकायदा क्या करोगे, नक्शा उक्शा बनवाओगे। जो घर का नक्शा उक्शा बनाता है तो कैसे कैसे नक्शा होना चाहिए, तो उसे बोला जाता है आर्किटेक्ट। आर्किटेक्ट का मतलब होता है कि घर का नक्शा बनाने वाला, इसी को आर्किटेक्चर भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखो भैया, आ पर्सन, एक व्यक्ति who is an expert in astrology, ये तो जानते होगे, उसको एस्ट्रोलॉगर बोलते हैं। एस्ट्रोलॉगर ये नाउन में भी पढ़ाए थे। एस्ट्रोलॉगर का मतलब, लागर का मतलब होता है ज्योतिषी, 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 जो ज्योतिष विद्या नहीं बताता, ज्योतिषी उसे बोला जाता है। और ध्यान देना, और एस्ट्रोनॉमर क्या होता है, ये खगोल शास्त्री होता है, खगोल शास्त्री। फिर से देखो ना, कई बार बच्चों को कंफ्यूजन होता है। जो एस्ट्रोलॉगर है ये एस्ट्रोलॉजी के बारे में जानता है, यानी ज्योतिषी होता है, जो ज्योतिष विद्या के बारे में जानता है। और एस्ट्रोनॉमर जो होता है ये खगोल शास्त्री होता है, जो एस्ट्रोनॉमी के बारे में जानता है। ओके, नाउन में भी पढ़ाए थे। अगला है आ पर्सन, एक व्यक्ति हु प्रिपेयर्स, जो तैयारी करता है, एंड सेल मेडिसिन, एक ऐसा आदमी जो दवाइयों को बनाता है या तैयार करता है और उन्हें बेचता है, उसको केमिस्ट बोलते हैं। केमिस्ट ये तो जानते होंगे आप लोग, दवा ववा लेने जाते हैं तो केमिस्ट के पास ही तो जाते हैं। अगला है आ पर्सन, एक व्यक्ति हु जॉब, जिसकी नौकरी है is to drive a car, car चलाना, फॉर समबडी एल्स, किसी और अन्य की। कल ही पढ़ाए थे नाउन में कि समबडी एल्स ये कंपाउंड कंपाउंड इंडेफिनिट प्रोनाउन है ना, तो उसको बोला जाता है शोफर। चौफर ना पढ़िएगा, शोफर पढ़ा जाता है। कार चालक, कार चालक जो कार को चलाता है उसे कार चालक कहते हैं, स्पेशली दूसरे की कार को चलाने वाला। ओके, अगला है he works in a coal mine, जो कोयले की खदान में, कोयले की खदान को रिजर्वायर नहीं माइन बोला जाता है, पानी की खदान को रिजर्वायर बोला जाता है। तो कोल माइन, तो कोयले की खदान में जो काम करता है उसको कोलियर बोलते हैं। कोल की खदान में, कोल की खदान में काम करने वाले को यानी कोयले की खदान में काम करने वाले को कोलियर बोलते हैं। अगला है कंपोजिटर, ये तो जानते ही होंगे, कंपोजिशन तैयार करने वाले को कंपोजिटर बोलते हैं। मूवी वूवी में देखते नहीं हो, कंपोजिशन किया जाता है गानों को। अगला है an official in charge of a museum. Museum आप सबको पता है, जो म्यूजियम की देखभाल करता है ना, जो म्यूजियम की देखभाल करता है उसको कार्टर बोलते हैं। कार्टर म्यूजियम संग्रहालय का इंचार्ज यानी संग्रहालय की देखभाल करने वाला। जबकि जबकि care taker of public building, जनता की बिल्डिंग को केयर टेकर करने वाला, देखभाल करने वाला कस्टोडियन होता है। तो थोड़ा दोनों में ध्यान देना, नहीं बच्चों को लगता है दोनों एक ही है, एक नहीं है। ये वर्ड है संग्रहालय का इंचार्ज होगा, यानी ये कहाँ का होगा, ये म्यूजियम का, और यही बहुत आता है। और नॉर्मल पब्लिक बिल्डिंग की बात करेंगे तब ये कस्टोडियन होता है, इसी से कस्टडी बनता है। तो आर्किटेक्ट बिल्डिंग का नक्शा उक्शा बनाने वाला, एस्ट्रोलॉजर एस्ट्रोलॉजी के बारे में बताने वाला ज्योतिषी, एस्ट्रोनॉमर एस्ट्रोनॉमी के बारे में बताने वाला खगोल शास्त्री, केमिस्ट दवा वगैरह बेचने या बनाने वाला, शोफर कार चलाने वाला दूसरों की, कोलियर कुली का काम मतलब कोयले की खदान में काम करने वाला, कंपोजिटर कंपोज करने वाला, कार्टर संग्रहालय के इंचार्ज, ये बहुत आता है, कस्टोडियन जो होता है किसी भी बिल्डिंग की देखभाल करने वाला। अगला है कोबलर, तो जानते होंगे मोची होता है जो जूतों को बनाता है। तो mender or maker of shoes, shoes को सुधारने वाला या शूज को जूतों को बनाने वाला कोबलर होता है, मोची बोलते हैं। डाइटिशियन तो आप जानते ही होंगे, जिसको अच्छी खासी फूड या न्यूट्रिशन की समझ है उसे डाइट डाइट के बारे में पूछने आप किसके पास जाते हैं, डाइटिशियन के पास ही तो जाते हैं। अगला है deal in, deal in phrasal verb, इसका मतलब व्यापार करना होता है, टू ट्रेड। तो ही डील्स इन फिश, जो मछलियों का व्यापार करता है उसको फिश मांगर बोलते हैं। फिश मतलब मछली, तो फिश <coughs> फिश मांगर का मतलब होता है मछली का व्यापार करने वाला। A person grows or sells, वह आदमी जो पौधों को मतलब जो फूलों को ग्रो करता है, उगाता है और बेचता है, तो उसे फ्लोरिस्ट बोलते हैं। और फ्लोरिस्ट, और एक वर्ड फ्लोरा पढ़ाए होंगे, फ्लोरा, फ्लोरा बताए थे विशेष क्षेत्र के पेड़ पौधे, पीछे की क्लास में पढ़ाए थे। तो फ्लोरिस्ट होता है फ्लावर को बेचने वाला या फ्लावर को उगाने वाला, फ्लावर नहीं पढ़ते फ्लावर पढ़ते हैं, ओके। अगला है a person who deals in fruit, एक ऐसा आदमी जो फ्रूट यानी फल को बेचता है उसको क्या बोलते हैं, फ्रूटियर। फ्रूट बेचने वाले को फ्रूटियर, फल बेचने वाले ये फ्लावर बेचने वाले को फ्लोरिस्ट, फिश बेचने वाले को फिश मॉन्गर, डाइट बताने वाले को डाइटिशियन और शूज सुधारने वाले को कॉबलर।
अगला देखिए, a person who sets glass in windows doors etc, एक ऐसा आदमी जो कांच की खिड़कियों को बनाता है या कांच के दरवाजों को बनाता है, यानी कांच का काम करने वाला, तो उसको ग्लेजियर बोलते हैं, कांच कर्मी। कांच का काम करने वाले व्यक्ति को कांच कर्मी बोलते हैं या ग्लेजियर। ग्लेजियर को याद कैसे करेंगे? ग्लास, जो ग्लास का काम करे वो ग्लेजियर है, यानी कांच कर्मी है। आकर तो आप जानते ही होंगे, hawker. He travels from place to place selling miscellaneous article. Miscellaneous मतलब हर प्रकार का, तो उसको हाकर बोलते हैं ना, जो हर प्रकार के सामान को बेचता है इधर उधर जा जाके, फेरी वालों की तरह, तो हाकर होता है। अगला है ही टेक्स बेट, एक ऐसा आदमी जो बेट शर्त लगाता है, specially on horse race, specially घुड़दौड़ में, and writes down in his notebook, और अपने नोटबुक में लिखता है। ऐसे समझो, जहाँ पे घोड़-, घोड़ा वगैरह की रेस होती है, यानी जॉकी वगैरह जहाँ पे घुड़सवारी करते हैं, तो उसका जो विवरण लिखने वाला होता है, मूवी वूवी में देखे होंगे, एक मूवी आई थी रेस, तो रेस पहली वाली ये रेस टू, जिसमें वो थे क्या बोलते हैं सैफ अली खान, तो उसमें देखे होंगे जॉकी वर्ड का भी जिक्र होता है और ये भी लिखने वाला एक दिखाता है, तो उसको बोला जाता है बुक मेकर। ये बुक मेकर, ये बुक मार्कर, बुक मार्कर वो व्यक्ति होता है जो घुड़सवारी वाली जो रेस होती है उसमें जो डाटा वगैरह लिखता है, कलेक्ट करता है, उसे बोलते हैं। अगला है इनविजिलेटर, तो इसको भी आप जानते होंगे। आ पर्सन, एक व्यक्ति, who watches over students taking an examination, ये तो जानते होंगे। जब आप पेपर देने जाते हैं तो आप जब पेपर देते हैं तो आप चीटिंग ना कर लें, इसलिए एक आदमी हमेशा इधर उधर घूमता रहता है आपके, वही तो है आपका क्या, वही होता है इनविजिलेटर। यानी आप स्टूडेंट जो पेपर देखते हैं उनको एग्जाम एग्जामिनेशन में, तो उनको एग्जामिन करने वाला, उन पे परीक्षण निरीक्षण करने वाले को बोला जाता है, ठीक है। अगला, आ पर्सन, एक व्यक्ति, who deals in iron, dealing मतलब बार बार बता रहे हैं व्यापार करना, आयरन या हार्डवेयर, एक ऐसा आदमी जो लोहे का व्यापार करता है या फिर कोई हार्डवेयर का व्यापार करता है, उसको आयरन मांगर बोलते हैं। मांगर मतलब व्यापारी होता है, आयरन मतलब लोहा। जैसे फिश मतलब मछली था, मांगर मतलब व्यापार, तो मछली के व्यापार करने वाला फिश मांगर, तो आयरन लोहे का व्यापार करने वाला आयरन मांगर। तो ये तो बहुत आसान है, याद क्या करना है इसमें। अगला, आप professional horse rider in a race, जो रेस में घुड़दौड़ में जो घोड़े पे सवार होके रेस करता है उसको जॉकी बोलते हैं। जॉकी, जॉकी की बनियान यान इसीलिए आती है ना आपकी, बोलिए। और क्या बोलते हैं, जॉकी मूवी वूवी में भी खूब दिखाता है। चलिए ओके।
किस गोले में है भाई? ब्लंक हंट, ब्लैक हंट कह रहे हैं। क्लास तो इकतीस से चालू हो रही है, इन पता नहीं कौने गोले में है, मंगल उंगल से आए हैं। छः तक फिर बंद हो गई है और ये पता नहीं कहाँ है। तो पहली बात तो सही से नाम वाम लिखिए, आपका क्या नाम है बताइए, आप अपना नेम ही छुपा रहे हैं। Hunk black hunk hunt, oh my god. चलिए चलो देखो अगला, तो जॉकी आप जानते होंगे ना, जॉकी देखे होंगे। अगला देखिए, ही कट्स प्रेशियस, प्रीसियस नहीं पढ़ते, प्रेशियस पढ़ते हैं। ही कट्स प्रेशियस स्टोन, एक ऐसा आदमी जो बहुमूल्य पत्थरों को तराशता है उसको लैपिडिस्ट बोलते हैं। जो बहुमूल्य कीमती पत्थरों को तराशता है उसको लैपिडिस्ट बोलते हैं, ठीक है। अगला है a person in charge of a library, जो लाइब्रेरी का संग्रह चार्ज होता है, जो लाइब्रेरी की देखभाल करता है उसको लाइब्रेरियन बोलते हैं। जबरदस्ती का वर्ड बना रहा है, लाइब्रेरी को देखने देखभाल करने वाले को लाइब्रेरियन बोलते हैं, ओके। अगला, आ पर्सन एक व्यक्ति who makes and sells ladies hat, ये तो तुम लोग तैयार हो जाएगा। एक ऐसा आदमी जो बनाता है या बेचता है लेडीज हैट, यानी लड़कियों वाली, लेडीज वाली टोपी, उसको मिलेनियर बोलते हैं, मिलिनर, ओके। तो मिलिनर, मिलिनर ऐसा मिलिनर टाइप का, ऐसे याद कर लो। इन तीनों वर्ड को थोड़ा ध्यान देना, नहीं तो कई बार आप लोग गलत सलत पढ़ लेते हो और आपको लगता है तीनों एक है, एक ना है, तीनों में अंतर है। An is he is an eye doctor, जो आंखों का डॉक्टर होता है उसको अकुलिस्ट बोलते हैं, आंखों के डॉक्टर को अकुलिस्ट बोलते हैं। A specialist in making eye glasses, eye glasses होता है चश्मा, नाउन में पढ़ाए थे, जो चश्मे को बनाता है उसको ऑप्टिशियन बोलते हैं। और ही प्रिस्क्राइब्स करेक्टिव लेंस, जो लेंस वगैरह बनाता है या करेक्ट करता है उसको ऑप्टोमेट्रिस्ट बोलते हैं। तो ये पहला वाला आंखों का डॉक्टर है, दूसरा वाला चश्मा बनाता है और तीसरा वाला लेंस वगैरह बनाता है या करेक्ट करता है। इन तीनों में ये अंतर है। इतना है, बहुत ज्यादा भी है यार। चलो देखो अगला का है, ही लैंड्स लेंड्स लेंड्स हो गया यहाँ पे, he lends money and keeps good as security. एक ऐसा आदमी जो पैसा उधार देता है एंड गुड्स गुड्स और सामान को एज सिक्योरिटी के रूप में रख लेता है, <coughs> उसको क्या बोलते हैं? पान ब्रो, <coughs> ब्रोकर बोलते हैं। सूदखोर हिंदी में पता नहीं क्या होता है, आप ऐसे समझिए, एक ऐसा आदमी होगा जो आपको उधार पैसा देगा और आप उसका पैसा लेके भाग न जाएं, इसलिए आपका कुछ सोना चांदी गहना गिरवी रख लेगा या प्रॉपर्टी के कागजात ले लेगा, उसको बोला जाता है पान ब्रोकर, ओके।
अगला देखिए, he attends to sick people and prescribe medicine, तो उसको तो फिजिशियन बोलते हैं ना, इसके लिए क्या बताना, फिजिशियन कहते हैं, नहीं फिजिशियन आए हैं। अगला राइट्स प्लेज, प्लेज मतलब नाटक, जो नाटक को लिखता है वो प्ले राइट होता है, जो नाटक को लिखता है तो प्ले राइट से याद हो जाएगा। प्लम्बर तो जानते होंगे, जो हैंड पंप वगैरह पाइप वगैरह बनाता है, गांव में प्लम्बर आता है, हैंड पंप आपका खराब होता है तो आप लोग कहते हैं प्लम्बर को बुला देते हैं। चलिए, ऑफिशियल कृष्णा जी बोल रहे हैं क्या हाल है सर? ठीक है बाबू, हम तो बढ़िया हैं, आप लोग अपना बताइए। अयोध्या में क्लास चले या ना चले, नैनीताल में कहो तो चलें, उधर देखो लॉकडाउन खुला हो तो उधर चले फिर। चलो अगला देखो, ही मेक्स पॉट्स, एक ऐसा आदमी जो पार्ट्स बनाता है, मिट्टी के बर्तन बनाता है या कप्स बनाता है, एटसीसी कप वगैरह या मिट्टी के बर्तन वगैरह, तो पार्ट बनाने वाले को पॉटर बोलते हैं। अगला है ही कप्स मार्बल और स्टोन, जो पत्थर वगैरह को बनाता है या मार्बल को तराशता है, उसमें कप्स देता है यानी नक्काशी करता है, उसको स्कल्पचर बोलते हैं, ठीक है। अगला देखिए, ही मेजर्स लैंड, जो आदमी मेजर्स मापता है, जो जमीन को मापता वगैरह है उसको सर्वेयर बोलते हैं, जमीन को मापने वाला। जो टेक्निकल चीज़ों में एक्सपर्ट होता है उसको टेक्नीशियन बोलते हैं, ये तो जानते होंगे। He goes from place mending parts pan, एक ऐसा आदमी जो जाता है स्थानों में जाता है मेंडिंग पार्ट्स, बर्तनों को सुधारने या पैन कढ़ाई वगैरह को सुधार, गांव में देखते नहीं हो जो आते हैं घर घर गांव गांव में जाके वो बर्तन को जो सुधारते हैं, कोई बर्तन खराब हो गया तो उसको थिंकर बोलते हैं, थिंकर। हालांकि इसमें से बहुत इंपॉर्टेंट है नहीं। अगला देखो, he sells tobacco and cigarette, जो तंबाकू और सिगरेट बेचता है उसको क्या बोला जाता है भैया, तबैकोनिस्ट बोला जाता है। तो ये तो लिखा ही है तंबाकू इसमें, तो तंबाकू बेचने वाले को तंबाकुनिस्ट बोलते हैं। घर घर जाके बर्तन वर्तन की मरम्मत करने वाले को थिंकर बोलते हैं। टेक्निकल नॉलेज रखने वाले को टेक्नीशियन बोलते हैं। तो ऐसे करके तैयार हो जाएगा, इसमें कौन सी बहुत बड़ी बात है। अगला देखो, यूजरर भी बताए थे, एक ऐसा आदमी जो एक ऐसा आदमी जो पैसे को बहुत ज़्यादा हाई रेट में, बहुत ज़्यादा ब्याज में पैसा देता है तो उसको यूजरर बोलते हैं। पीछे याद कराए थे, जो अपने पैसे का पूरा यूज़ करे वो यूजरर है। अगला, वायलिन बजाने वाले को वायलिनिस्ट बोलते हैं, वायलिन से ये बना ही है, वायलिन बजाने वाले को ये बोलते हैं। अगला, a person who sells cloth and dry goods, एक ऐसा आदमी जो क्लोथ कपड़े वगैरह बेचता है उसको ड्राइपर बोलते हैं, कपड़े वगैरह को बेचने वाला है कि नहीं।
अब आओ स्पीच से रिलेटेड बात करते हैं, यानी भाषण से रिलेटेड बात करते हैं। ओके, चलिए चलिए डियर, लिखा है the first public speech deliver by a person. एक ऐसी पहली स्पीच मतलब पहली भा, पहला भाषण, किसी आदमी के जीवन का पहला भाषण, यानी मेडन स्पीच। मेडन स्पीच मतलब पहला भाषण। कोई आदमी पहली बार भाषण दिया है पब्लिक में जाके तो उसको बोलते हैं पहला भाषण। और ध्यान देना, कई बार सिर्फ मेडन बस लिखा रहता है, स्पीच नहीं देता, तो भी अंडरस्टूड यही मीनिंग आएगी, पहला भाषण। याद कैसे करोगे मेडन स्पीच को? मैडम जी की स्पीच, मैडम जी की स्पीच क्या थी? मेडन स्पीच थी, पहली स्पीच थी। ओके, अगला है a long boring often irrelevant speech given in order to delay the making of a decision, उसको फिलीबस्टर बोलते हैं। एक ऐसी स्पीच होगी, एक ऐसा भाषण होगा जो अतार्किक स्पीच होगी, लोग सुन के बोर हो गए और वो जबरदस्ती इसलिए दी जाएगी ताकि कोई निर्णय वगैरह देने में देर हो सके, तो उस स्पीच को फिलिबस्टर बोला जाता है। अगला क्या है? हैरेंग्यू मतलब भड़काऊ स्पीच, जिसमें जनता को भड़का दिया जाए, तो भड़काऊ स्पीच, भड़काऊ स्पीच को हैरेंग बोला जाता है। हैरान कर देने वाली स्पीच को हैरेंग बोला जाता है। अगला प्रोफिशिएंट पब्लिक स्पीकर, जो स्पीच देने में बहुत जबरदस्त है, प्रोफिशिएंट है, निपुण है, उस स्पीकर को आरेटर बोलते हैं, यानी प्रबल या प्रभावी भाषण देने वाला। आरेटर ये एक ऐसा व्यक्ति होता है जो स्पीच वगैरह देने में बहुत निपुण है, कुशल है, तो कुशल वक्ता इसे बोला जाता है, कुशल वक्ता, कुशल वक्ता। अगला है spoken or done without preparation, कोई ऐसी स्पीच जो बिना तैयारी के दी गई है उसको एक्सटेम्पर बोलते हैं, बिना तैयारी का भाषण, बिना तैयारी का, बिना तैयारी का भाषण, बिना तैयारी का भाषण। ओके, अगला है fluent and clear in speech, कोई स्पीच बहुत एकदम स्पष्ट दी गई है कि लोगों को अच्छे से समझ आ गई तो आर्टिकुलेट होता है। आर्टिकुलेट स्पष्ट बताए होंगे ना, तो आर्टिकुलेट स्पीच बोला जाता है, यानी स्पष्ट भाषण, स्पष्ट भाषण। आर्टिकुलेट स्पष्ट तो होता है, लेकिन किसके लिए यूज होता है? भाषण के लिए। तो ये सारे वर्ड भाषण से रिलेटेड हैं। किसी व्यक्ति का पहला भाषण है तो मेडन स्पीच है। कोई व्यक्ति जानबूझ के स्पीच ऐसी दे रहा है जो देर हो और लोग उसको सुनकर बोरिंग महसूस करें, वो फिलिबस्टर स्पीच है। कोई भड़काने वाली स्पीच दे रहा है तो हैरेंग्यू स्पीच है। स्पीच देने वाला निपुण या कुशल है तो आरेटर है वो। कोई बिना तैयारी की स्पीच है तो स्टेम्पर है। एकदम स्पष्ट स्पीच है तो आर्टिकुलेट है। यानी स्पीच से रिलेटेड, भाषण से रिलेटेड जितने वर्ड थे हमने सब एक साथ आपको कलेक्ट करा दिए। ओके, हाँ, फिगर ऑफ स्पीच से रिलेटेड बात करते हैं, है तो बहुत ज़्यादा फिगर ऑफ स्पीच, लेकिन इसमें से जो मेन मेन है उसको मैं आपको बताता हूँ। जैसे the art of using several word that begin with the same or similar consonants, ऐसा मतलब ऐसा कोई ऐसी ऐसा कोई सेंटेंस जिसमें जितने भी वर्ड आ रहे हैं उनका पहला लेटर सेम हो, तो उसको हिंदी में उसको बोला जाता है एलिटरेशन, और हिंदी में शायद इसको अनुप्रास बोला जाता है, अनुप्रास अलंकार। ये जितना अब मैं पढ़ा रहा हूँ वो स्पीच से फिगर ऑफ स्पीच से रिलेटेड है, अनुप्रास, अनुप्रास अलंकार होता है। एक आध एग्जाम्पल तुम लोग हिंदी में बोलो तो, हिंदी तुम लोगों को आती भी होगी, अनुप्रास अलंकार का एग्जाम्पल बोलो जल्दी से, हिंदी में काट तो लिखो। ऐसी स्पीच होती है, ऐसा अलंकार होता है जिसमें हर एक लेटर, हर एक वर्ड का लेटर पहला वाला जो होता है ना वो सेम रहता है, उसको बोला जाता है एलिटरेशन यानी अनुप्रास अलंकार। चलो बताओ जल्दी तुम लोग भाई, अनुप्रास, रूपक, यमक, श्लेष, ऐसे अलंकार पढ़े होगे ना, तो हिंदी में तो हमने बता दिया अनुप्रास अलंकार, हिंदी में एग्जाम्पल दो, नहीं तो इंग्लिश में हम समझा ही दिए। ऐ, ऐसी कोई, ऐसा कोई सेंटेंस या ऐसा कोई वाक्य जिसमें हर वर्ड का पहला लेटर सेम हो, उसी को बोला जाता है। चलो अगला क्या है, हाइपरबोला। तो ये होता है अतिशयोक्ति अलंकार। अतिशयोक्ति, अतिशयोक्ति मतलब ये ऐसा अलंकार होता है जिसमें बहुत बढ़ा चढ़ा के कहा जाता है, किसी के बारे में बहुत बढ़ा चढ़ा के कहा जाता है। हाँ बाबू ने किसी ने दिया चार चंद की चंचल किरणें, तो देख लो सब में चार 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 आ रहा ना, चार चंद की चंचल किरणें, तो वही है अनुप्रास का अलंकार, मतलब एग्जाम्पल। अच्छा, अतिशयोक्ति अलंकार क्या होता है, जिसमें किसी के बारे में बहुत बढ़ा चढ़ा के कहा जाता है। मुझे इस अलंकार से एक गाना याद आता है, एक गाना आया था, आप लोग सुने भी होंगे, सुनो ना रे, आ, सुनो ना संग मरमर की ये मीनारें, कुछ भी नहीं है आगे तुम्हारे। अब इसमें जो पगलाइत आशिक होता है वो अपनी जो महबूबा के लिए डायलॉग चिपकाता है, सुनो ना संग मरमर की ये मीनारें, कुछ भी नहीं है आगे तुम्हारे। मतलब वो ये कहना चाहता है कि ये जो ताजमहल की मीनारें हैं ये भी तुम्हारे आगे पीछे पीछे पड़ गई हैं, यानी ये भी तुमसे ज़्यादा सुंदर नहीं है, यानी कुल मिला के शुद्ध बकैती है। तो वही है अतिशयोक्ति अलंकार, बढ़ा चढ़ा के कहना, इसी को बोला जाता है हाइपरबोला, यानी अतिशयोक्ति अलंकार। ओके, चलिए अगला देखिए, अ फिगर ऑफ स्पीच यानी एक ऐसा अलंकार इन विच जिसमें टू थिंग्स आर कंपेयर्ड, जिसमें दो चीजों का तुलना की जाती है, but words are comparison are not use, लेकिन जिस तुलना जिस चीज से की जाती है उस चीज का मेंशन नहीं किया जाता, तो ऐसे अलंकार को मेटाफर बोलते हैं। आप लोग हिंदी में सब देख लीजिएगा, मेटाफर को रूपक बोलते हैं, क्या बोलते हैं I don't know, but यही इसकी मीनिंग है जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ऐसे एग्जाम में आएगा। बाकी शुद्ध हिंदी में जानना है तो अपना गूगल कर लेना।
अगला है ऑक्सीमोरन, तो होता है ये विरोधाभास, जैसे a phrase in which two words are contradictory, एक ऐसा फ्रेज जिसमें दो शब्द एक दूसरे के विरोधी विरोध दिखाएं, meaning are use together for special effect. ऐसा फ्रेज या ऐसा सेंटेंस जिसमें जिसमें दो वर्ड एक दूसरे के कंट्राडिक्टरी हों, विरोधाभास से रिलेटेड है। तो ऑक्सीमोरन का मतलब होता है विरोधाभास से रिलेटेड, यानी दो फ्रेज, जो फ्रेज आपने यूज किया उसमें दो वर्ड हैं जो एक दूसरे के जस्ट अपोजिट पोल में जा रहे हैं। थोड़ा देखना कभी कभी आ जाता है। अगला है पर्सोनिफिकेशन, तो ये तो कल ही नाउन में पढ़ाए थे। जब हम नॉन लिविंग चीज, इसका हिंदी मतलब होता है मानवीकरण, मानवीकरण। जब कभी भी नॉन लिविंग चीज को, जब कभी भी नॉन लिविंग चीज को हम इंसान बना देते हैं तो उसको बोला जाता है मानवीकरण, यानी नॉन लिविंग निर्जीव वस्तु को इंसान वाला एट्रीब्यूट देना। पर्सोनिफिकेशन नाउन में बहुत वीआईपी हम आपको बहुत ज़्यादा पढ़ाए थे ना। जैसे the moon has hidden her face, the moon has hidden her face behind the cloud, इसका मतलब चंद्रमा ने अपने चेहरे को बादलों के पीछे ढक लिया। तो ये ढकने को नहीं काम तो इंसान करेगा, यानी वहां पे आपने इंसान की तरह ट्रीट किया है मून नॉन लिविंग को। ओके, अगला है क्या कह रहा है, a humorous use of word, शब्दों का जो मजाकिया यूज होता है, that involves a word or phrase that has more than one possible meaning. शब्दों का एक ऐसा ह्यूमरस यूज जिसमें एक वर्ड के बहुत सारे मीनिंग होती है, उसे बोला जाता है पन। एक शब्द की अनेकों मीनिंग। सिमिली तो जनवई करते होंगे। A figure of speech that draw a comparison between two different thing, ऐसा ऐसा ऐसी फिगर ऑफ स्पीच जिसमें दो लोगों का कंपैरिजन किया जाता है। Ram is as good as Mohan, Ram उतना ही अच्छा है जितना कि मोहन। तो जहाँ पे दो चीज़ों का कंपैरिजन किया जाता है उस अलंकार को सिमिली बोला जाता है। ठीक है, तो इस तरह से कुछ महत्वपूर्ण अलंकार हमने आपको बता दिया। अब लास्ट जो इसमें बचा वर्ड डिनोटिंग ग्रुप, किसके ग्रुप को क्या कहा जाता है, इससे रिलेटेड ये वर्ड है। ये सेम वही वाली देख लीजिए सीरीज मैंने दी है जो नाउन चैप्टर में कलेक्टिव नाउन में पढ़ाए थे। इसी को एक बार मैं फिर बता देता हूँ किसके समूह को क्या कहा जाता है। देखिए, पैक होता है, पैक भेड़ियों के समूह को या लायर झूठे लोगों के समूह को पैक बोला जाता है। आपसे पूछेगा कि वोल्फ भेड़िए के समूह को क्या कहा जाता है या झूठे लोगों के समूह को क्या कहा जाता है, तो झूठे लोग या भेड़ियों के समूह को पैक बोला जाता है। कैटल, कैटल होता है जंगली जानवरों का समूह, तो जंगली जानवरों नहीं, कैटल होता है पालतू जानवरों का समूह, जैसे गाय, भैंस, भेड़, ये सब पालतू जानवर हैं, तो पालतू जानवरों के झुंड को हम लोग कैटल बोलते हैं। और अगर कैटल के झुंड को बात करें तो वो हर्ड होता है। और एलिफेंट के समूह को भी हर्ड बोला जाता है, यानी जंगली जानवरों के समूह को भी हर्ड बोला जाता है और कैटल के भी समूह को हर्ड बोला जाता है। ओके, जहाजों के समूह को या मोटर कार के समूह को फ्लीट बोला जाता है। जहाजों के समूह को या फ्लीट के, मोटर कार्स के समूह को फ्लीट बोला जाता है। ओके, फ्लीट। अगला देखिए, ग्राफ्स, अंगूरों के, अंगूर के गुच्छे को या की चाबियों के गुच्छे को बंच बोला जाता है, बंच। हार्सेस, घोड़ों के समूह को फ्लाइट बोला जाता है। घोड़ों के समूह को क्या बोला जाता है डियर स्टूडेंट? फ्लाइट बोला जाता है। ओके, अगला देखिए, अगला है बर्ड्स के समूह को, पक्षियों के समूह को या पिकाक मोर के समूह को या गीज हंसों के समूह को फ्लाक F L O C के फ्लाक बोला जाता है। बोट, नावों के समूह को फ्लोटिला बोला जाता है, फ्लोटिला। अगला क्रू ऑफ सेलर, नाविकों के समूह को या नेविगेटर्स भी नाविक होते हैं तो इनके समूह को क्रू बोला जाता है। और क्रू एक जगह और यूज होता है, जैसे ये जो मूवी वगैरह लोग बनाते हैं ना, तो इनका जो पूरा का पूरा ग्रुप होता है उसको भी क्रू मेंबर ही बोला जाता है। देखिए, चींटियों के समूह को, चींटियों के समूह को कॉलोनी भी बोला जाता है और आर्मी भी बोला जाता है, और आर्मी सोल्जरों के समूह को भी बोला जाता है, और कॉलोनी जो गांव में प्रधान घर बनवाते हैं उसे भी बोला जाता है। बैलों के समूह को योक बोला जाता है। आक्स का प्लूरल बताए थे ना, ऑक्सन होता है, तो बैलों के समूह को योक बोला जाता है। यही पाँच छः सात जो ऊपर बताए हैं ना, यही सबसे इंपॉर्टेंट है। नीचे तो मैं बता दे रहा हूँ, बाकी एग्जाम में यही चार पाँच छः सात तो बहुत आते हैं। अगला, सिंगर, गायकों के समूह को कौर बोला जाता है। चोर मत बोलना, कौर। गायकों के समूह को कौर बोला जाता है। अकाउंटेंट्स के समूह को ऑडिट बोला जाता है, इसी से ऑडिटर S.S.C में वैकेंसी आती है। म्यूजिशियन के समूह को बैंड बोला जाता है, कहते हैं ना बैंड पार्टी आ गई है। सिंगरों के समूह को कौर बोला जाता है, लेकिन म्यूजिशियन के समूह को बैंड बोला जाता है। डायरेक्टर के समूह को बोर्ड बोला जाता है, इसीलिए कहते हैं ना बोर्ड का गठन हुआ है। सोल्जर्स के समूह को आर्मी भी बोला जाता है और सोल्जर्स के समूह को ब्रिगेड भी बोला जाता है। इसी से एक तिरंगा मूवी में वो राजकुमार जी ब्रिगेडियर रहते हैं ना, तो वही इसी से नाम उनका पड़ता है। मधुमक्खियों के छत्ते को या उनके समूह को हाइव या हम बोला जाता है, एच यू एम हम। अगला है स्टाम्प के कलेक्शन, स्टाम्प के ग्रुप को कलेक्शन बोला जाता है। जो स्टाम्प नहीं होता तो स्टाम्प के समूह को कलेक्शन बोला जाता है। गैगल, गीज के समूह को गैगल भी बोला जाता है, हंसों के समूह को। और हंसों के समूह को एक वर्ड और आपको हम बताए थे, ठीक है। अगला, स्टडीज के समूह को कैरिकुलम पाठ्यक्रम बोला जाता है। जो हम लोग पढ़ते हैं उसके समूह को एक जगह कैरिकुलम पाठ्यक्रम। पेड़ों के समूह को ग्रोव भी बोला जाता है, पेड़ों के समूह को, या क्लम भी बोला जाता है। ग्रोव ज्यादा आता है आपके एग्जाम में।
स्टेप्स, स्टेप्स के समूह को फ्लाइट बोला जाता है, कदम। बेल्स के समूह को पील बोला जाता है, घंटियों के समूह को। नियम कानून, ला मतलब नियम कानून, कंडक्ट मतलब व्यवहार, कंडक्ट के समूह को या ला के समूह को कोड बोला जाता है, कोड। लोगों के समूह को मॉब भी बोला जाता है और क्राउड भी। मॉब ध्यान रखना गुस्साई हुई भीड़ को बोला जाता है और क्राउड नॉर्मल भीड़ को बोला जाता है, जो गुस्साई ना हो बस छितराई हुई हो। मधुमक्खियों के समूह को हाइव भी बोला जाता है और मधुमक्खियों के समूह को हम भी बोला जाता है। ग्रास शॉपर्स के समूह को क्लाउड बोला जाता है। अब इसमें से मैं बता दे रहा हूं कि कौन कौन तुम्हें तैयार रखना है, क्योंकि इतना ज्यादा करोगे तो एक को नहीं तैयार होगा। इसमें से जो एकदम मेन मेन है, जो एग्जाम में जिसके आने की संभावना 575% है, वो मैं बता दे रहा हूँ, उसको तो जरूर तैयार करना, और चाहे तैयार करना चाहे नहीं तुम्हारी मर्जी। जैसे पैक बहुत आता है, पैक तुम्हारा वो वाला पैक ना है जो समझते हो, ये बहुत आता है। फ्लीट भी बहुत आता है, बंच भी कभी कभी आ जाता है, फ्लाइट आ जाता है, फ्लाग बहुत आता है। पता किसी के समूह को कहते कुछ है और लगा कुछ देगा। फ्लोटिला भी कभी कभी आ जाता है। इसके बाद क्रू तो आता ही है, कोर आता है, बस इतने ही हैं जो बहुत ज़्यादा आते हैं, ठीक है। बाकी और पढ़ लोगे तो खराब नहीं हो जाएगा, अभी और होगा। देखो मैप के समूह को एटलस बोला जाता है, ज्योग्राफी में सर लोग आपसे एटलस मंगाते होंगे ना। अगला है ट्रीज के समूह को ग्रोव बोला जाता है, पीछे कराए थे। कार्न के समूह को सीप बोला जाता है, सीप कार्न होता है ना मक्का, उसके समूह को ढेर को। इवेंट घटनाओं के समूह को सीरीज श्रृंखला बोला जाता है। डिक्टेटर्स के समूह को ट्रेनी बोला जाता है, डिक्टेटर होते ना तानाशाह। सीरीज ऑफ लेक्चर, लेक्चर के समूह को या तो सीरीज या तो कोर्स बोला जाता है, जो लेक्चर का सीरीज या कोर्स होता है। अगला फ्लावर के समूह को बुके बोला जाता है, बुकेट ना पढ़ना, बुके पढ़ा जाता है। सोल्जर के समूह को आर्मी भी बोला जाता है, ब्रिगेड भी बोला जाता है, रेजिमेंट भी बोला जाता है, कुछ भी आ जाएगा। बेबी ये बहुत आता है, लड़कियों के समूह को बेबी कहा जाता है और ऑफिसर के भी समूह को बेबी कहा जाता है। अभी जो अक्षय कुमार की मूवी आई थी ना बेबी, वो ऑफिसर से रिलेटेड थी। फिगर ऑफ स्पीच के क्वेश्चन कैसे होंगे, जैसे मैं पढ़ाया हूँ वैसे ही होंगे। मतलब वो पूछेगा कि चार ऑप्शन दे देगा और एक्सप्लेनेशन दे देगा, तो किस फिगर ऑफ स्पीच की क्या एक्सप्लेनेशन है, तो उसी से रिलेटेड पूछेगा, और कैसे पूछेगा। चलिए अगला देखिए डियर स्टूडेंट, अगला है रिउन्स, खंडहर के समूह को हीप बोला जाता है। रिउन्स मतलब खंडहर होता है एक तरीके से। सैंड बालू के समूह को भी हीप बोला जाता है। स्टोन पत्थर के भी ढेर को हीप बोला जाता है। लिपार्ड के समूह को लीप बोला जाता है। और रिलीजियस प्लेस के समूह को कांग्रीगेशन बोला जाता है। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट, अभी हाईलाइट में करूंगा। लेटर्स के समूह को बैच बोला जाता है।
पार्टीज के समूह को कोलिशन बोला जाता है, और फ्लावर के समूह को बंच भी बोला जाता है और गार्लैंड भी बोला जाता है, माला। और छड़ियों के समूह को बंडल या न्यूज़पेपर के समूह को भी बंडल, हे घास होती है इसके समूह को भी बंडल बोला जाता है। मर्चेंट, नेवी के अफसर वगैरह मर्चेंट होते हैं ना, उनके समूह को कैरावन बोला जाता है, या पिलग्रिम्स तीर्थ यात्रियों के समूह को भी कैरावन बोला जाता है। देखिए तारों के समूह को गैलेक्सी भी बोला जाता है, तारों के समूह को कॉन्स्टेलेशन भी बोला जाता है, तारों के समूह को क्लस्टर भी बोला जाता है, तीनों बोला जाता है। अगला है माउंटेन, माउंटेन या आइसलैंड या हिल, हिल हो या आइसलैंड हो या माउंटेन हो, उनके समूह को रेंज या चेन बोला जाता है। अब देखिए इसमें जो जो इम्पोर्टेंट है हाँ ये हाईलाइट कर दें क्योंकि इतने ढेर सारे तो याद होंगे नहीं। चलिए देखिए इसमें से जो सबसे मेन मेन था उसको थोड़ा देख लीजिए। रिलीजियस धार्मिक स्थानों के समूह को कांग्रीगेशन बोलते हैं, हालांकि जीआरई रूट वर्ड से आगे मैं इसको करा भी दूंगा। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो ये पार्टीज बीजेपी, सपा, बसपा, इनके समूह को कोलिजन बोलते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। फ्लावर के समूह को बकेट बोलते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। इसमें ये तीन चार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हालांकि पूरा याद कर लीजिए तो आपकी मर्जी, लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनकी मैं बात करता हूँ। इस तरह से बहुत सारे वर्ड थे, नंबरिंग अगर देखेंगे तो पहले वाली सीट देखेंगे तो ये सब नंबरिंग में थे तो बहुत ढेर सारे वर्ड हो गए थे। तो इस तरह से एक फेज फेज वन वर्ड जो होता है, वन वर्ड वन वर्ड तैयार कराने का दो फेज मेरे पास होता है। एक ये निमोनिक टेक्निक के माध्यम से कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें मैं तैयार करा देता हूँ, लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट। अब इतने ही वर्ड और हम लोग सीखेंगे, वो गो थ्रू इटमोलॉजी, जिसमें रूट वर्ड, प्रीफिक्स और सफिक्स के माध्यम से हम लोग सीखेंगे। तो अभी इतने ही वर्ड और हम लोगों को सीखने हैं, तब जाके बारह तेरह सौ वर्ड होंगे और उसके बाद प्रैक्टिस होगी, तब जाके कहीं वन वर्ड में थोड़ी बहुत पकड़ बनना स्टार्ट होगी। उसके बाद अल्फ़ाबेटिकल सीरीज जो सौ सौ करोगे उसमें भी वन वर्ड बड़ी मदद करेगा। तो ओवरऑल वर्ड पावर में हम लोग ट्वेंटी या ट्वेंटी वन चीज़ें सीखने वाले हैं, उसमें से एक एक करके हम लोग बात अभी कर रहे हैं। तो थोड़ा कमेंट करके बताओ समझ उमझ आया कि नहीं। चलिए चलो, क्या बोल रहे हो तुम लोग भैया, नेट नहीं चल रहा है? कौने गोले से हो भैया कि नेट नहीं चल रहा है? राहुल जी बैच लेना है, बैच लेना है तो नीचे नंबर चल रहा है डियर। अगर आप लोग सीक्वेंस वे में पढ़ना चाहते हैं तो पेड बैच ज्वाइन करिए, दस हज़ार वाला बैच है, मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये में है, इससे ज़्यादा सस्ता तो रिचार्ज भी ना है भैया। ज्वाइन करिए, बहुत सिस्टमेटिक तरीके से चीज़ें चलेंगी।
चलिए ओके, तो आइए पेड बैच वाले बच्चे आ जाइए, पाँच मिनट में मिलते हैं। अभी नाउन का आज चैप्टर फिनिश होगा और तीन हजार क्वेश्चन की प्रैक्टिस स्टार्ट होगी, ठीक है। तो आज कौन सा दिन है भाई? सैटरडे, तो सैटरडे चलो देखते हैं, तो अगली मुलाकात अगले लेक्चर में होगी। बिल्कुल अलग रहेगा डियर रूट वर्ड्स में, इसीलिए तो इसमें कम करा रहे हैं, इसे मिलता जुलता शब्द था इसीलिए तो इसमें हमने कम कर दिया, छांट कर छांट दिया है। रूट वर्ड में अलग वर्ड रहेंगे लेकिन काम करेगा वन वर्ड में। आप ये समझिए कि वन वर्ड का अभी फिफ्टी परसेंट आपका तैयार हुआ, फिफ्टी परसेंट अभी रूट वर्ड के थ्रू तैयार हुआ। ओके चलिए हम्म।